हेलो फ्रेंड्स तो आज मैं अपनी इस वीडियो में आपको Class 1 से रिलेटेड मैथ्स के सब मैथ्स के यूनिट नंबर वन के बारे में बताऊंगी ओके यूनिट का नाम है compare the unit name is comparison of objects and positions. Okay तो फर्स्ट वन आ जाएगा। पहले मैं जिसके बारे में आपको बताऊंगी वो होगा big, small, long, short, tall, short, light. Light वाला लाइट नहीं है, दूसरे वाला लाइट है ओके मैं आपको light, heavy and last one is far, near okay अब सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं बिग के बारे में, बिग एंड स्मॉल। बिग का मतलब होता है भरा और स्मॉल का मतलब होता है छोटा ओके ओके अब मैं आपको इससे कुछ एग्जांपल्स दिखा दिखा देती हूँ। यहाँ पे मैंने एक बनाया सर्कल ओके अब मैंने बनाया यहाँ पे एक और सर्कल ओके ये हो गया मेरा स्मॉल सर्कल ठीक है? एंड ये हो गया मेरा बिग सर्कल ठीक है? अब कुछ और भी ले लेते हैं, जैसे हमने ले लिया फ्लावर ठीक है? सॉरी मैं जानती हूँ फ्लावर थोड़ा सा गंदा बना है। अब ये देखिए, इसमें से ये छोटा फ्लावर है और ये जो है that is your big flower okay अब सेकंड वन आ जाते हैं हम लोग लॉन्ग और शॉर्ट पे। ओके फ्रेंड्स जैसे कि आप लोग देखते हैं मैंने यहाँ पे सबके मीनिंग्स लिख दिए हैं। ओके जैसे बिग का मतलब है बड़ा स्मॉल का मतलब है छोटा लॉन्ग का मतलब और टॉल का मतलब लॉन्ग का मतलब है लंबा और टॉल का भी मतलब है लंबा। शॉर्ट ये तीन लफ्ज़ हैं जिनके मीनिंग्स मीनिंग सेम है, लेकिन बोलने में अलग अलग हैं। सॉरी दो। ये देखें, ये है स्मॉल ये है शॉर्ट इन दोनों का मतलब है छोटा।
टॉल और लॉन्ग इसका मतलब है लंबा। बिग का मतलब है भरा, लाइट का मतलब है हल्का, हैवी का मतलब है भारी, फार का मतलब है दूर और नियर का मतलब है करीब। ओके, अब सबसे पहले मैं आप लोगों को बताऊंगी बिग और स्मॉल के बारे में, यानी कि लंबा और छोटा, इसके बारे में। ओके, सी मैं यहाँ पे क्वेश्चन के साथ आप लोगों को बताऊंगी ताकि बच्चों, हाँ, ये आजकल लॉकडाउन का महीना चल रहा है एंड I know कुछ बच्चों को लॉकडाउन में टीचर्स की, यानी कि जिनके अल्टरनेट पे क्लासेस होती हैं उन लोगों को कभी कभार टीचर्स की नहीं भी समझ में आती है। I know मेरे साथ भी ऐसा होता है, इसलिए मैं Class 1 से लेके अब जैसे जैसे मैं वीडियोस बनाती जाऊंगी, I hope आप छोटे बच्चों को इनसे हेल्प मिले। ओके, सो फर्स्ट वन मैं पहले क्वेश्चन के साथ बताती हूँ। अनसर्कल यानी कि circle the small balls. Okay, इसका मतलब है छोटी बॉल्स को सर्कल करना है। अब मैं यहाँ पे कुछ बनाती हूँ, ये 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 ये। ओके, ये मैंने कुछ बॉल्स बनाई हैं। अब इनमें से सबसे छोटा आ, ये तो नहीं है, ये वाला है, तो ये हो गया, आपने इसको सर्कल कर दिया। ओके, अब इसी तरह अगर हम ले लें स्मॉल की जगह हम लोग यहाँ पे बिग लिखा हो, हम्म, तो अनसर्कल था बिग बॉल, ठीक है। तो फिर मैं इसको हटाती हूँ, मैं क्वेश्चन के हिसाब से करती हूँ फिर, ठीक है। ये मैंने बना दिया वापस से सर्कल। अब इसमें से सबसे बड़ा ये वाला है, तो मैंने इसको सर्कल कर दिया। ओके ओके, मैंने आपको बिग और स्मॉल के बारे में बता दिया, छोटे और बड़े के बारे में। अब मैं आपको बताऊंगी लॉन्ग और शॉर्ट के बारे में, यानी कि लंबा और छोटा। यहाँ पे क्वेश्चन आधा वही है, अनसर्कल the long thing, ठीक है। अब मैं यहाँ पे बना लेती हूँ रूलर, रूलर यानी कि स्केल, ठीक है। ओके, ये हो गया मेरा एक स्केल। अब दूसरा स्केल बनाती हूँ।
ये हो गया मेरा दूसरा स्केल। अब क्वेश्चन है अनसर्कल द लॉन्ग थिंग, यानी कि लंबी चीज़। अब इसमें से लंबी ये तो नहीं है, राइट, ये है, तो मैं अब इसको सर्कल कर दूंगी। ओके, अब अगर क्वेश्चन हो जाता है शॉर्ट पे, यानी कि encircle the short thing, right, तो फिर मैं आ, करूँगी, फिर मैं ऑब्वियसली ऊपर वाले को करूँगी क्योंकि वो छोटा दिखता है, ठीक है। अब सेम जैसा कि लॉन्ग और सॉरी टॉल और शॉर्ट के बारे में है, लेकिन ये जो टॉल और शॉर्ट है ये इन चीज़ों के अंदर नहीं आता, वो हमेशा ह्यूमन की चीज़, ह्यूमन में आता है। ओके, ह्यूमन यानी कि अब ले लो, आप लोग ले लीजिए कि मैंने ये एक इंसान बनाया है, ठीक है, इसको ड्राइंग ही समझ लीजिए, सॉरी ड्राइंग ही है, मुझे सही से ड्राइंग करने नहीं आती इसलिए मैं बस इस तरह बना रही हूँ, ठीक है। एक ये हो गया और अब एक मैं बन, एक ये हो गया। ओके, अब लम, टॉल और शॉर्ट, ये मैंने जैसा कि अभी आपको बताया कि ये ह्यूमंस में आता है, थिंग्स में नहीं आता। इट्स मीन अब ये वाला है टॉल और ये वाला है शॉर्ट। ओके, क्वेश्चन आ जाएगा अगर आप लोगों को के encircle the tall thing, sorry human, ठीक है, यहाँ पे कोई भी क्वेश्चन लिखा हुआ आ सकता है, uh, uh, जैसे कि uh, ठीक है, कोई भी क्वेश्चन लिखा हुआ आ सकता है, थिंग में भी होता है या थिंग में भी हो सकता है। तो ये हो गया आपका टॉल और ये हो गया आपका short. Okay, this one is short and this one is tall. अब आपको मैं बताऊंगी लाइट और हैवी के बारे में, यानी कि हल्का और भारी। I don't know ये इतना धुंधला क्यों नज़र आ रहा है। वेट, यस, अब ठीक हो गया। ओके, जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैं अब आपको बताऊंगी लाइट और हैवी के बारे में, यानी कि हल्का और भारी, ठीक है। तो मैं इसमें ले लेती हूँ, ये देखिए मैं एक ड्राइंग बना रही हूँ, ये हो गया।
ओके, यहाँ पे कुछ भी नहीं है। ये प्लेट समथिंग हो गई। ओके, ये भी प्लेट होगी। अब यहाँ पे मैं तीन अंडे रख देती हूँ, चार, ठीक है? और यहाँ पे मैं तीन रख, दो रख देती हूँ, ठीक है? अब मैं मैं अब अगर आप लोगों के पास बिल फ़र्स्ट क्वेश्चन आ जाता है लाइट वेट, ठीक है? अब ये हमारे पास फोर एग्स हैं, राइट? और ये हमारे पास टू एग्स हैं, ठीक है? अब इन दोनों में से लाइट ये तो नहीं होगा, राइट? यानी कि इन दोनों में से लाइट हुआ ये, क्योंकि ये चार के बराबर कम है, ओके? इसी तरह अगर क्वेश्चन आ जाता है आप लोगों के पास हैवी में, तो फिर हमारे पास टू नहीं होगा, बल्कि हम थ्री फोर को ही एक्सेप्ट करेंगे बिकॉज़ वो हम हमारे पास ज़्यादा हैवी होगा, राइट? अब ओके, इसके बाद आता है फार और नियर, ओके? यहाँ पे लिखा हुआ है, शायद आप लोगों को नज़र नहीं आएगा। फार का मतलब होता है दूर, ओके? और ये देखें यहाँ पे लिखा हुआ है फार मीन दूर और नज़दीक मीन नियर मीन करीब, यानी कि इसको हम लोग उर्दू में नज़दीक भी कह सकते हैं, ओके? अब ये एक हाउस है, ओके? ठीक है, मैंने यहाँ पे एक बॉल रखी है और यहाँ पे एक रोड है, ठीक है? और अब एक मैंने यहाँ पे बॉल रोड बॉल रखी है, सॉरी, ठीक है? अब अगर आपके पास क्वेश्चन आ जाता है कि इन सर्कल फार, यानी कि in circle the far thing, circle करो दूर की चीज़ को। अब ये देखिए फ्रॉम दी हाउस, ठीक है, यानी कि फ्रॉम द हाउस, हाउस से, घर से जो दूर चीज़ें हैं उसको सर्कल करो। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे एक बॉल पड़ी हुई है, पर ये घर के बहुत नज़दीक है, राइट? और एक यहाँ पे एक बॉल पड़ी हुई है, पर ये घर के दूर है, राइट? इट्स मीन ये हो गया आपका फार।